हर साल आप लोग देखते हैं कि 15 नवंबर को बिर्शा मुंटा की जैनती बनाई जाती है और आप लोगों नहीं तेहास पड़ा होगा तो आप देखेंगे इन्होंने जो जनजातियों आदिवासियों के लिए काम किया उसकी वयाई से इन्हे आदिवासि जनजाती अपना भगवान मानते है और आप देखें इस तरह कोई महापूरोस रहा है और जिस राज्य से उसका सम्मंदर आए जिन आंदोलनों से उसका सम्मंदर आए तो उसके बारे में एक सामान जानकारी आप लोग जरूर देख लिया करिएगा और अगर आप लोग किसी एक्जाम की तयारी कर रहे है तब आप देखते हैं कि इस तरह के कुश्चन्स कई बार पूछ लिये जाते हैं कुछ पिक्चर्स भी आप लोग देख रहे हैं कि और इनका सम्मंद आप देखेंगे आज का जो जारगंड आप लोग देख रहे है ना इसी से था किसे जारगंड से और आप देखेंगे कि बिहार से अलग करके इनी को एक तरह से सिध्धानजली की रूम में आप कह सकते हैं कि सन्दोहजार में बिहार को बिहार से अलग करके जारगंड को राज बनाय गया था 15 नमंबर सन्दोहजार की बात है यहां के बरतमार में आप देखें हैमंत सुरेन मुकमंत्री है बिधान सभा में 80 सीटे है राज्य सभा में 6 सीटे है लोग सभा में 14 सीटे है 89,716 बर किलुमीटर में आपका जारगंड पहला हुआ है तो यह भी आप लोग याद रखेगा और आप हम लोग बात करते हैं कि भारती संसत द्वारप बिहार पुनरगटर अधिनियम सन 2000 पारित होने के बाद बर्स 2000 में बिहार से यलग करके जारगंड की स्थापना हुई थी और इस दिन को आदिवासी नेता बिरसा मुंडा की जैन्ती के रूम में मनाय जाता है जिसे भगवान बिरसा के नाम से भी लोग जानते हैं बिरसा की बारे में अगर हम लोग बात करें तो इनका जनम बिरसा मुंडा का जनम कब होता है इनका जनम 15 नमबर 1875 में होता है उली हातु लोहर दगा जिला बंगाल प्रेसिडेंसी जो अब बारत्मार में खोटी जिला जहरकन में पड़ता है बे मुंडा जनजाती के थे और बिरसा का मानना था कि उन्हें भगवान ने लोगों की भलाई और उनके दुख दूर करने के लिए भेजा है किसे बिरसा को और इसलिए भी स्वयम को भगवान मानते थे और उन्हें अक्सर धर्ती अब्बा यानि की जगत पिता की रूम में जाना जाता है 1899 से लेकर सन 1900 में बेरसा मुंडा की नेतित में हुआ मुंडा विद्रो छोटा नांकुर जारकंड के चित में सरवाधिक चर्चेत रहा और इसे मुंडा उलगो लान विद्रो भी कहा जाता है और इस बिद्रों की सुरुआत मुंडा जंजाती की पारंपरिक विवस्था, खोट कटी की जमीदारी विवस्था में परिवर्तन केरने के कारण हुई थी और इससे पहले आप देखिए, हमारे देश में महराζया, राजा रहे हैं, उन्होंने कभी भी जंजाती चेतरों में हस्तचेफ नहीं किया लेकिन अंग्रेजों ने आप देखिए इनके चेत में हस्तचेफ सुरू कर दिए और इस बिद्रो में महलाओं की भूमिका भी उलेक निये रही और उन्होंने जनता को जागरित किया और जमीदारों और अंग्रेजों के खिलाप बिद्रो किया उन्होंने अंग्रेजों को करो और साहुकारों को रेड व्याज का भुकतान ना करने के लिए जनता को संग्रित किया और इस पेकार उन्होंने बेटे सासन की अंतो और जारखंड में मुंडा सासन की इस्थापना के लिए बिद्रो का नेतित किया उन्होंने दो सेन निकाईय से प्रिचार करते हुए गाउं की यात्रा की फरवरी सन उन्नीस सो में बिरसा मुंडा को सिंग भूम में गरपतार कर लिया और राची जेल में डाल दिया जहां आप देखेंगे 9 जून सन उन्नीस सो में उनकी मित्य हो गई और आदिवासियों के खिलाब सोसन और भेदभाव उनके संगर्स के कारण ही 1908 में चोटा नंगपुर कास्तकारी अदिनियम पारित किया गया और जिसमें आदिवासी लोगों से गैर आदिवासियों में भूमी के इस्तांतन को पिती बंदित कर दिया कई लोग कहते हैं कि इनकी नॉर्मल मौत हुई थी कई तिहास कर कहते हैं कि ने जहे दिया गया था इन्हें मारा गया था ठीक है तो यह भी बात चलती रहती है तो एक सौट वायोग्राफ ही आप लोग कह सकते हैं सौट जानकारी कह सकते हैं बिरसा बुंडा के बारे में इनके बारे में याद रखिएगा आप लो